हमारे वीडियो अंग्रेजी में देखने के लिए फॉलो करें हमारा ही दूसरा YouTube channel Drishti IAS English. प्रिय व्यूअर्स, आईएएस प्रारंभिक परीक्षा 2020 के मद्देनजर हमारी टीम ने आपके लिए जून 2019 से अप्रैल 2020 तक के समसामयिक घटनाओं का विषयवार संकलन तैयार किया है। इसके लिए Drishti IAS यूट्यूब चैनल के साप्ताहिक करंट न्यूज बुलेटिन को विषयवार संकलित किया गया है। इसके जरिए आप राज व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी जैसे विषयों से जुड़ी सभी बड़ी और महत्वपूर्ण घटनाओं का एक साथ क्विक रिवीजन कर सकते हैं। आपकी सुविधा के लिए हर एक रिवीजन वीडियो के साथ पीडीएफ भी उपलब्ध कराई जाएगी। उम्मीद है हमारी यह पहल आपकी सुनिश्चित सफलता के लिए उपयोगी साबित होगी। वित्त मंत्रालय ने 1 से 7 अगस्त के बीच देश का पहला National Time Release Study का आयोजन करवाया। आगे इसे सालाना आधार पर संस्थागत करने की योजना है। टाइम रिलीज स्टडी यानी टीआरएस अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मान्यता प्राप्त टूल है। इसकी शुरुआत वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन ने की थी। इसका मकसद अंतर्राष्ट्रीय व्यापार प्रवाह की प्रभावशीलता और दक्षता को मापना है। भारत ने टीआरएस कराने का निर्णय वैश्विक व्यापार में सुधार के प्रति अपनी रणनीतिक प्रतिबद्धता के तहत लिया है। इसका मकसद व्यापार प्रवाह प्रक्रिया में आने वाले अवरोधों की पहचान करना और उनका हल निकालना है। इसके लिए व्यापार नियंत्रण को प्रभावित किए बिना जरूरी नीतियां और सीमा प्रक्रिया को दक्ष व प्रभावी बनाने के लिए जरूरी कदम उठाए जाएंगे। नेशनल टीआरएस से देश भर के बंदरगाहों के लिए एक बेस लाइन परफॉर्मेंस मेजरमेंट स्थापित होगा और सभी प्रक्रियाओं का मानकीकरण होगा। भारतीय प्रक्रिया का मानकीकरण होने से इनकी अंतर्राष्ट्रीय मानकों के साथ तुलना हो सकेगी। इससे निर्यातोन्मुखी उद्योगों और एमएसएमई को फायदा मिलेगा। यह अध्ययन देश भर के 15 समुद्री, वायु, भूमि आधारित और ड्राई पोर्ट्स पर कराया गया। आपको बता दें कि वर्ल्ड कस्टम ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना उन्नीस सौ बावन में कस्टम कोऑपरेशन काउंसिल के तौर पर की गई थी। यह स्वतंत्र इंटर गवर्नमेंटल निकाय है। इसका मकसद कस्टम प्रशासन को दक्ष और प्रभावी बनाना है। वर्तमान में एक सौ तिरासी कस्टम एडमिनिस्ट्रेशन इसके सदस्य हैं। भारत उन्नीस सौ इकहत्तर से इसका सदस्य है। हाल ही में कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्री ने पहली प्रोग्राम गवर्नेंस बोर्ड मीटिंग में Sankalp योजना का रिव्यू किया। यह कौशल विकास एवं उद्यमिता मंत्रालय की विश्व बैंक से सहायता प्राप्त योजना है। Sankalp योजना में हिस्सा लेने के लिए देश के सभी राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों ने अपनी सहमति भेज दी है। इस योजना के तहत पहले साल के अनुदान के तौर पर नौ राज्यों को पंचानवे दशमलव चार सात करोड़ रुपए दिए गए हैं।
इसके अलावा 117 आकांक्षी जिलों के लिए 11.7 करोड़ रुपए की राशि दी गई है। इसमें हर जिले को 10 लाख रुपए मिलेंगे। इसके अलावा संकल्प योजना के तहत स्किल इंडिया पोर्टल का विकास किया गया है ताकि कौशल विकास से जुड़े आंकड़े इकट्ठे किए जा सकें। आपको बता दें कि संकल्प एक आउटकम केंद्रित और केंद्र प्रायोजित कार्यक्रम है। यह केंद्र और राज्यों की एजेंसीज दोनों को शामिल करते हुए पूरे स्किल इकोसिस्टम पर फोकस करता है। संकल्प का मकसद नेशनल स्किल डेवलपमेंट मिशन के लक्ष्यों को लागू करना है। इसके तहत चार प्रमुख क्षेत्र हैं: राष्ट्रीय, राज्य और जिला स्तर पर संस्थागत मजबूती, कौशल विकास कार्यक्रमों की गुणवत्ता सुनिश्चित करना, कौशल विकास में हाशिए पर खड़े लोगों को शामिल करना और सार्वजनिक निजी भागीदारी के माध्यम से कौशल का प्रसार करना। भारतीय रिजर्व बैंक ने सार्वजनिक क्षेत्रों के बैंकों के बोर्ड में निदेशकों के लिए फिट एंड प्रॉपर मापदंडों को सख्त कर दिया है। इसके तहत सार्वजनिक क्षेत्र के सभी बैंकों के लिए एक नामांकन और पारिश्रमिक समिति यानी एनआरसी का गठन करना जरूरी है। इसके तहत सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों के निर्वाचित निदेशकों को संबंधित बैंकों के बोर्ड की नामांकन और पारिश्रमिक समिति द्वारा नियुक्त किया जाना है। एनआरसी में निदेशक मंडल से न्यूनतम तीन गैर कार्यकारी निदेशक शामिल होंगे। इनमें से स्वतंत्र निदेशक आधे से कम नहीं होने चाहिए और कम से कम एक सदस्य बोर्ड की जोखिम प्रबंधन समिति से होना चाहिए। केंद्र सरकार के नामित निदेशक नामांकन और पारिश्रमिक समिति का हिस्सा नहीं होंगे। एनआरसी से जुड़े शर्तों और निदेशकों की नियुक्ति के तरीके को निजी बैंकों में प्रचलित तरीकों, बैंक बोर्ड ब्यूरो द्वारा की गई सिफारिशों और कंपनी अधिनियम में प्रावधानों के साथ संबद्ध किया गया है। कार्यकाल के विषय पर आरबीआई ने कहा कि एक निर्वाचित निदेशक को तीन साल के लिए नियुक्त किया जा सकता है और उसे पुनः निर्वाचित भी किया जा सकता है, लेकिन वह अधिकतम छह साल तक ही पद पर रह सकता है। इसके साथ ही एक निगेटिव लिस्ट भी है जिसमें बताया गया है कि किन स्थितियों में कोई उम्मीदवार एनआरसी में नहीं चुना जा सकता। कॉरपोरेट मामलों के मंत्रालय ने companies share capital and debenture नियमों में संशोधन किया है। इसके तहत गैर सूचीबद्ध कंपनियों के संदर्भ में डिबेंचर रिडेम्पशन रिजर्व यानी डीआरआर को 25 फीसदी से घटाकर 10 फीसदी किया गया है। वहीं सूचीबद्ध कंपनियों एनबीएफसीज यानी नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनीज और एचएफसीज यानी हाउसिंग फाइनेंस कंपनीज के संदर्भ में डीआरआर रखने के प्रावधान को समाप्त कर दिया गया है। आपको बता दें कि डीआरआर डिबेंचर जारी करने वाले भारतीय निगमों के लिए किया गया एक प्रावधान है। इसका मुख्य मकसद कंपनियों के डिफॉल्ट होने की स्थिति में निवेशकों के हितों की रक्षा करना है। यहाँ यह भी जानना जरूरी है कि इसकी घोषणा वित्त एवं कॉरपोरेट मामलों के मंत्री निर्मला सीतारमण द्वारा 2019-20 के बजट में की गई थी। इस निर्णय का उद्देश्य देश में व्यापार सुगमता यानी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देना है।
आपको यह भी बता दें कि अभी तक पब्लिक इश्यूज डिबेंचर्स एवं प्राइवेट प्लेसमेंट डिबेंचर्स दोनों के लिए सूचीबद्ध कंपनियों को डीआरआर बनाना पड़ता था। एनबीएफसीज और एचएफसीज को सिर्फ पब्लिक इश्यूज डिबेंचर्स के संदर्भ में डीआरआर बनाना अनिवार्य था। सरकार इस निर्णय के जरिए कंपनियों द्वारा जुटाई गई पूंजी की लागत को कम करना चाहती है। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक के केंद्रीय बोर्ड ने केंद्र सरकार को एक लाख छिहत्तर हजार करोड़ रुपए का सरप्लस ट्रांसफर करने का निर्णय लिया है। केंद्रीय बैंक के पास तीन फंड होते हैं। ये फंड हैं currency and gold revaluation account यानी सीजीआरए, कंटिजेंसी फंड यानी सीएफ और एसेट डेवलपमेंट फंड यानी एडीएफ। इन फंड्स में से सबसे बड़ा फंड सीजीआरए है और दूसरा सबसे बड़ा फंड सीएफ है। सीएफ एक्सचेंज रेट गतिविधियों और मौद्रिक नीति निर्णयों से पैदा हुई आपातकालीन स्थिति से निपटने के लिए बनाया गया है। इसमें रिजर्व बैंक के लाभ के बड़े हिस्से से फंडिंग की जाती है। केंद्रीय बैंक हर साल अपना सरप्लस सरकार को स्थानांतरित करती है। आरबीआई द्वारा सरकार को सरप्लस का स्थानांतरण हमेशा से विवाद का मुद्दा भी रहा है। इस मुद्दे को देखने के लिए सरकार ने पिछले साल पूर्व आरबीआई गवर्नर बिमल जालान की अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया था। हाल ही में आरबीआई के केंद्रीय बोर्ड ने इस समिति की सिफारिशों को मान लिया है। समिति ने सिफारिश की है कि रिजर्व बैंक को अपनी बैलेंस शीट के 5.5 से 6.5 फीसदी का एक कंटिंजेंट रिस्क बफर बनाना होगा, जो मुख्यतः कंटिजेंसी फंड से आएगा। मौजूदा समय में सीएफ आरबीआई की बैलेंस शीट का 6.8 फीसदी है। 5.5 फीसदी को आधार मानते हुए बैंक ने सीएफ के अतिरिक्त फंड को सरकार को स्थानांतरित करने का फैसला किया। वहीं सीजीआरए के लिए समिति ने 20 से 24.5 फीसदी फंड रखने की सिफारिश की थी। अर्थव्यवस्था में चल रही सुस्ती को दूर करने के लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कुछ घोषणाएं की हैं। सरकार ने विदेशी और घरेलू निवेशकों के लिए इक्विटी कैपिटल गेन पर बढ़ाया हुआ विवादित सरचार्ज वापस लेने का निर्णय लिया है। इस सरचार्ज की घोषणा बजट में की गई थी, लेकिन यह सरचार्ज सालाना दो करोड़ से ज्यादा कमाने वाले व्यक्तियों पर पहले की तरह जारी रहेगा। वित्त मंत्री की घोषणा के मुताबिक अब से सामाजिक कॉरपोरेट उत्तरदायित्व यानी सीएसआर मानदंडों का उल्लंघन आपराधिक कृत्य नहीं माना जाएगा। आपको बता दें कि सीएसआर मानदंडों के उल्लंघन के लिए पहले तीन वर्ष के कारावास के साथ आर्थिक जुर्माने का भी प्रावधान था। सरकार सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में सत्तर हजार करोड़ रुपए का पूंजी संचार भी करेगी। सरकार के इस कदम का मकसद ऋण वितरण में वृद्धि के जरिए निजी निवेश में वृद्धि करना है। ये सत्तर हजार करोड़ रुपए पांच लाख करोड़ रुपए की नई तरलता पैदा करेंगे, जिसका इस्तेमाल लोन देने के लिए हो सकेगा। इसके अलावा सरकार हाउसिंग फाइनेंस कंपनियों में अतिरिक्त बीस हजार करोड़ रुपए की तरलता का संचार करेगी। ऑटो सेक्टर की मंदी को दूर करने के लिए सरकारी विभागों के लिए नए वाहनों की खरीद पर लगी रोक हटा ली गई है।
अब से 31 मार्च 2020 तक खरीदे गए वाहन भी अतिरिक्त 15 फीसदी मूल्य ह्रास के लिए पात्र होंगे। साथ ही नए वाहनों की रजिस्ट्रेशन फीस में प्रस्तावित बढ़ोतरी को भी जून 2020 तक के लिए रोक दिया गया है। सरकार ने कर प्राधिकारियों की विवेकाधीन शक्तियों पर प्रभावी रोक लगा दी है। इन सब के अलावा एक अक्टूबर से आयकर विभाग के सभी नोटिस व समन एक केंद्रीय कंप्यूटर द्वारा जनरेट होंगे, जिन पर एक यूनिक कोड होगा। पंजीकृत स्टार्टअप से एंजल टैक्स भी हटा लिया गया है। केंद्रीय सतर्कता आयोग ने बैंकिंग धोखाधड़ी के लिए सलाहकारी बोर्ड का गठन किया है। इसकी अध्यक्षता पूर्व vigilance commissioner T M Bhasin करेंगे। यह बोर्ड 50 करोड़ रुपए से ज्यादा के बैंक धोखाधड़ी के मामले देखेगा और कार्यवाही की सिफारिश करेगा। इस बोर्ड का गठन भारतीय रिजर्व बैंक की सलाह पर किया गया है। यह बोर्ड धोखाधड़ी के सभी बड़े मामलों की पहले स्तर पर जांच करेगा। इस तरह के पैनल को पहले advisory board on bank, commercial and financial frauds के नाम से जाना जाता था। नए बोर्ड में चार सदस्य होंगे। इस बोर्ड के सदस्यों और अध्यक्ष का कार्यकाल दो साल का होगा। इसके अधिकार क्षेत्र में सार्वजनिक क्षेत्र के बैंकों में उधार खाते से जुड़े ऐसे धोखाधड़ी के मामले आएंगे जिनमें जनरल मैनेजर या इससे ऊपर के अधिकारी के संलग्न होने का आरोप हो, जबकि लेंडर 50 करोड़ रुपए से ज्यादा के सभी धोखाधड़ी के मामले बोर्ड के पास भेजेंगे। यह बोर्ड समय समय पर वित्तीय प्रणाली में फ्रॉड एनालिसिस करेगा और आरबीआई को नीति निर्माण के मामले में सलाह भी देगा। इसका हेडक्वार्टर दिल्ली में होगा। हाल ही में अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप ने विश्व व्यापार संगठन के तहत भारत और चीन जैसे विकासशील देशों को मिले विकासशील देश के स्टेटस पर सवाल उठाए। इसके बाद से विकासशील देश का दर्जा फिर से चर्चा में है। विश्व व्यापार संगठन यानी डब्ल्यूटीओ के तहत विकासशील देशों को संगठन के बहुपक्षीय समझौतों को लागू करने में कुछ छूट दी जाती है। इसका मकसद गरीब देशों को प्रारंभिक दौर में नई वैश्विक व्यापार प्रणाली के साथ सामंजस्य बैठाने के लिए कुछ समय देना था। भारत और चीन जैसे कई देशों को डब्ल्यूटीओ के विभिन्न समझौतों में छूट मिली हुई है। इसका आधार आर्थिक पिछड़ापन है। हालांकि डब्ल्यूटीओ ने पहले अपने किसी सदस्य देश को विकासशील देश का दर्जा नहीं दिया था, बल्कि देशों को खुद को विकासशील अर्थव्यवस्था के तौर पर वर्गीकृत करना था। इस प्रावधान के तहत डब्ल्यूटीओ के लगभग दो तिहाई सदस्य देशों ने खुद को विकासशील देश घोषित किया। आपको बता दें कि डब्ल्यूटीओ एक अंतर्राष्ट्रीय व्यापार से जुड़ा निकाय है। यह विभिन्न व्यापार बाधाओं मसलन टैरिफ, सब्सिडी और कोटा को कम करके वस्तुओं और सेवाओं के व्यापार को बढ़ावा देता है।
इसके लिए डब्ल्यूटीओ ने कई व्यापार समझौते लागू किए हैं। भारत और चीन जैसे विकासशील देशों को इन समझौतों को लागू करने में छूट मिली है। ये देश टैरिफ और कोटा लगा सकते हैं। उदाहरण के तौर पर भारत अपने किसानों के हितों की सुरक्षा और खाद्य सुरक्षा के लिए कृषि में भारी सब्सिडी देता है। दोहा डिक्लेरेशन में special and different treatment provisions को डब्ल्यूटीओ के समझौतों का हिस्सा बनाया गया था। दिसंबर 2013 के बाली मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में special and different treatment provisions के कार्यान्वयन की समीक्षा और विश्लेषण के लिए एक मैकेनिज्म भी स्थापित किया गया था। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कुछ बैंकिंग सुधारों की घोषणा की है। इसके तहत सार्वजनिक क्षेत्र के 10 बैंकों के विलय की घोषणा की गई। अब 2017 में देश में मौजूद सार्वजनिक क्षेत्र के 27 बैंकों के मुकाबले 12 बैंक होंगे। घोषणा के मुताबिक ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स और यूनाइटेड बैंक का विलय पंजाब नेशनल बैंक में किया जाएगा। इसके बाद पंजाब नेशनल बैंक देश का दूसरा सबसे बड़ा सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक बन जाएगा। इसके अलावा ब्रांच के मामले में यह देश का दूसरा सबसे बड़ा बैंक होगा। केनरा बैंक और सिंडिकेट बैंक का भी विलय किया जाएगा। इसके बाद केनरा बैंक सार्वजनिक क्षेत्र का चौथा सबसे बड़ा बैंक होगा। तीसरा विलय Union Bank of India, Andhra Bank और कॉरपोरेशन बैंक का होगा। चौथा विलय इंडियन बैंक और इलाहाबाद बैंक का होगा। विलय के प्रभावी होने के बाद बड़े बैंकों का निर्माण हो सकेगा। इनकी ऋण देने की क्षमता बढ़ेगी और ये बैंक वैश्विक स्तर पर प्रतिस्पर्धा करने में सक्षम होंगे। इसके अलावा इन बैंकों की ऋण देने की कीमत में कमी आने से कार्यकारी क्षमता बढ़ेगी। बीते दिनों केंद्रीय मंत्रिमंडल ने कुछ क्षेत्रों में एफडीआई से संबंधित नियमों में बड़े बदलाव किए हैं। इसमें सिंगल ब्रांड रिटेल से संबंधित एफडीआई नियमों में ढील दी गई है। सात वर्षों के बाद सिंगल ब्रांड रिटेल के क्षेत्र में यह छूट दी गई ताकि दिग्गज विदेशी ब्रांड आसानी से भारत आ सकें। इसके लिए सिंगल ब्रांड रिटेलर्स को सौ फीसदी विदेशी निवेश की अनुमति दी गई है। साथ ही नए नियम के मुताबिक सिंगल ब्रांड रिटेलर्स अब सीधे ऑनलाइन बिक्री शुरू कर सकते हैं। पुराने नियम में इनके लिए एक स्टोर खोलने की शर्त रखी गई थी। इसके अलावा कोयला खनन और इससे जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर के क्षेत्र में सौ फीसदी एफडीआई को मंजूरी दी गई है। सरकार ने कॉन्ट्रैक्ट मैन्युफैक्चरिंग में भी स्वतः मंजूरी के रास्ते सौ फीसदी एफडीआई को मंजूरी दी है। डिजिटल मीडिया के क्षेत्र में पहली बार 26 फीसदी विदेशी निवेश की मंजूरी दी गई है। सरकार ने इन कदमों से कोयला, विनिर्माण और खुदरा बाजार के क्षेत्र में सकारात्मक बदलाव आने की उम्मीद जताई है। मौजूदा वित्तीय वर्ष की पहली तिमाही में जीडीपी वृद्धि दर से संबंधित आंकड़े जारी कर दिए गए हैं। इसके मुताबिक सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर घटकर पांच फीसदी हो गई है। यह पिछले छह सालों के न्यूनतम स्तर पर है। पिछले वित्तीय वर्ष में इसी तिमाही में जीडीपी वृद्धि दर लगभग आठ फीसदी थी।
यह गिरावट मुख्य रूप से विनिर्माण क्षेत्र में तेज गिरावट और कृषि क्षेत्र में आई सुस्ती की वजह से आई है। विनिर्माण क्षेत्र की वृद्धि दर घटकर शून्य दशमलव छह फीसदी हो गई है। यह पिछले वित्तीय वर्ष में इसी तिमाही में बारह दशमलव एक फीसदी थी। कृषि क्षेत्र की वृद्धि दर घटकर दो फीसदी हो गई है। यह पिछले वित्तीय वर्ष में इसी तिमाही में पांच दशमलव एक फीसदी थी। मुख्य आर्थिक सलाहकार के मुताबिक जीडीपी की वृद्धि दर में यह कमी मुख्य रूप से आंतरिक और बाह्य कारकों के प्रभाव से आई है। ये आंकड़े सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस ने जारी किए। केंद्रीय आवास और शहरी मामलों के मंत्रालय ने अंगीकार प्रोजेक्ट की घोषणा की है। इस प्रोजेक्ट का मकसद प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के लाभार्थियों को अन्य केंद्रीय योजनाओं का लाभ देना है, ताकि लोगों की जीवन गुणवत्ता और सामाजिक व्यवहार में बदलाव हो सके। यह प्रोजेक्ट 2 अक्टूबर से 10 दिसंबर तक चलेगा। इस दौरान बड़े पैमाने पर जन जागरूकता कार्यक्रम चलाया जाएगा। इसके साथ ही वॉलंटियर्स प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के लाभार्थियों के घर जाकर उज्ज्वला योजना, आयुष्मान भारत योजना और एलईडी लाइट के लिए उजाला योजना जैसी केंद्रीय योजनाओं के तहत उनका पंजीकरण करवाएंगे। मंत्रालय ने प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना के तहत दो दशमलव नौ नौ लाख घरों के निर्माण की भी घोषणा की। इस तरह इस योजना के तहत बनने वाले कुल घरों की संख्या अट्ठासी लाख हो जाएगी। आपको बता दें कि यह योजना 2015 से 2022 तक चलाई जा रही है। इसके तहत कार्यान्वयन एजेंसीज को केंद्रीय सहायता मुहैया कराई जा रही है ताकि 2022 तक सभी योग्य और लाभार्थी परिवारों को घर दिया जा सके। श्रम ब्यूरो ने प्रधानमंत्री Mudra Yojana पर सर्वेक्षण का प्रारूप जारी किया। सर्वेक्षण के आंकड़ों के मुताबिक अप्रैल 2015 से दिसंबर 2017 के बीच Mudra Yojana के तहत दिए गए ऋण के द्वारा कुल एक दशमलव एक दो करोड़ नए रोजगार पैदा हुए। इनमें से अड़सठ दशमलव नौ दो लाख नए रोजगार महिलाओं को मिले हैं, लेकिन महिलाओं को मिले कुल नए रोजगारों में नब्बे फीसदी से ज्यादा रोजगार शिशु ऋण से पैदा हुए हैं। किशोर और तरुण ऋण श्रेणी से पैदा हुए नए रोजगारों को देखें तो महिला रोजगारों में गिरावट दर्ज की गई है। इन दो श्रेणियों में पुरुषों को अट्ठाईस दशमलव सात फीसदी जबकि महिलाओं को केवल पाँच दशमलव दो फीसदी नए रोजगार मिले हैं। शिशु श्रेणी में कुल नए रोजगारों में बारह फीसदी के साथ कर्नाटक पहले स्थान पर, जबकि ओडिशा छह दशमलव तीन फीसदी नए महिला रोजगारों के साथ दूसरे स्थान पर है। सर्वेक्षण के मुताबिक किशोर और तरुण श्रेणी में नए महिला रोजगारों के मामले में महाराष्ट्र पहले, जबकि कर्नाटक दूसरे पायदान पर है, जबकि इन्हीं दो श्रेणियों में नए पुरुष कामगारों के मामले में उत्तर प्रदेश पहले, जबकि महाराष्ट्र दूसरे स्थान पर है।
आपको बता दें कि प्रधानमंत्री Mudra Yojana की शुरुआत 8 अप्रैल 2015 को हुई थी। इसका लक्ष्य सूक्ष्म और छोटे उद्योगों को ऋण मुहैया कराना है। यह ऋण तीन श्रेणियों, शिशु, किशोर और तरुण में मुहैया कराया जाता है। शिशु श्रेणी में पचास हजार तक, किशोर में पचास हजार से पांच लाख तक, जबकि तरुण श्रेणी में पांच लाख से दस लाख रुपए तक का लोन दिया जाता है। भारतीय रिजर्व बैंक ने पिछले कुछ सालों में किसानों की कर्ज माफी के द्वारा राज्य के वित्त पर पड़ने वाले प्रभाव पर एक रिपोर्ट जारी की है। यह रिपोर्ट आरबीआई द्वारा इसी साल फरवरी में गठित इंटरनल वर्किंग ग्रुप ने तैयार की है। इस रिपोर्ट में राज्यों की अर्थव्यवस्था पर कर्ज माफी के दुष्प्रभावों को बताते हुए राज्य और केंद्र सरकारों को कर्ज माफी जैसे उपाय से बचने की हिदायत दी गई है। रिपोर्ट के मुताबिक जब एक बार कर्ज माफी की जाती है तो यह तीन से पांच साल तक प्रभाव डालती है। 2014-15 से 2018-19 के बीच विभिन्न राज्यों ने कुल 2.36 ट्रिलियन रुपए की कृषि कर्ज माफी की घोषणा की है। इनमें से 1.5 ट्रिलियन रुपए का कर्ज माफ किया जा चुका है, जबकि आखिरी बार केंद्र सरकार द्वारा किसान कर्ज माफी की बड़ी घोषणा 2008-9 में की गई थी। यह घोषणा 0.72 ट्रिलियन रुपए की थी। इसमें वास्तविक कर्ज माफी 0.53 ट्रिलियन रुपए की थी। इस आंकड़े के मुताबिक पिछले पांच सालों में राज्यों ने केंद्र सरकार द्वारा एक बार की गई कर्ज माफी के दो से तीन गुना ज्यादा कीमत का कर्ज माफ किया है। कर्ज माफी के तहत सरकार किसान द्वारा बैंक से लिए गए ऋण को चुकाती है। इसके लिए या तो सरकार अपना राजकोषीय घाटा बढ़ाएगी या अपने खर्च को कम करेगी। यदि राज्य के स्तर पर राजकोषीय घाटा बढ़ता है तो निजी क्षेत्र के लिए उपलब्ध पैसे में कमी आती है। इससे ऋण भी महंगा हो जाता है। इससे नए उद्यम कम खुलते हैं और रोजगार सृजन में भी कमी आती है। इसके उलट अगर सरकार अपना राजकोषीय घाटा स्थिर रखती है तो वह अपने खर्च में कटौती करती है। इसमें ज्यादातर पूंजीगत खर्च में कमी की जाती है, जिससे बुनियादी ढांचे का विकास और भविष्य में विकास के अवसर कम होते हैं। हाल ही में भारतीय रिजर्व बैंक ने उपभोक्ता ऋणों के लिए रिस्क वेट रिक्वायरमेंट को घटाकर 100% कर दिया है। इससे ऐसे ऋणों की कीमत में कमी आएगी, हालांकि यह कमी क्रेडिट कार्ड्स पर लागू नहीं होगी। रिस्क वेट रिक्वायरमेंट ऐसी पूंजी होती है जिसे कोई बैंक लोन डिफॉल्ट की स्थिति से निपटने के लिए प्रोविजनिंग के तौर पर अलग रखता है। गौरतलब है कि क्रेडिट रिस्क मैनेजमेंट के तहत पर्सनल लोन और क्रेडिट कार्ड समेत सभी असुरक्षित उपभोक्ता ऋण 125 फीसदी या इससे ज्यादा रिस्क वेट के तहत रखे गए हैं। हालिया फैसले में इसमें कमी की गई है। यह कदम उपभोक्ताओं में खर्च प्रवृत्ति को बढ़ावा देने के लिए उठाया गया है। इसके अलावा आरबीआई ने बैंक द्वारा किसी गैर बैंकिंग वित्तीय संस्थान यानी एनबीएफसी को दिए जाने वाले ऋण की सीमा इसके पूंजी आधार के 15 फीसदी से बढ़ाकर 20 फीसदी कर दी है। इस कदम से तरलता के संकट से गुजर रही एनबीएफसी में क्रेडिट सप्लाई बढ़ाने में मदद मिलेगी। हालांकि इसमें सोने पर ऋण देने वाली कंपनीज शामिल नहीं होंगी।
बीते दिनों राज्यों के संदर्भ में लॉजिस्टिक इंडेक्स चार्ट जारी किया गया। इस चार्ट में गुजरात ने टॉप रैंकिंग बरकरार रखी है। वाणिज्य मंत्रालय के अनुसार लीड्स यानी logistics is across different states 2019 को कंसल्टेंसी फर्म डेलॉयट की सहायता से तैयार किया गया है। यह चार्ट निर्यात एवं आर्थिक विकास को बढ़ावा देने के लिए जरूरी लॉजिस्टिक सेवाओं की गुणवत्ता को दिखाता है। इस इंडेक्स के द्वारा लॉजिस्टिक क्षेत्र में आने वाली समस्याओं को जानने और उन्हें दूर करने के लिए नीतियों के निर्माण में सहायता मिलेगी। सूची में शामिल 22 राज्यों में गुजरात के बाद पंजाब दूसरे और आंध्र प्रदेश तीसरे पायदान पर रहा। हिमाचल प्रदेश अंतिम स्थान पर रहा, वहीं बिहार बीसवें स्थान पर रहा। केंद्र शासित प्रदेशों में चंडीगढ़, दमन और दीव का स्थान लेते हुए पहले पायदान पर रहा, वहीं दिल्ली ने दूसरा और पुदुचेरी ने तीसरा पायदान हासिल किया। इस इंडेक्स का मकसद राज्यों के बीच लॉजिस्टिक के प्रदर्शन को बेहतर करने पर ध्यान केंद्रित करना है। इससे देश में व्यापार क्षेत्र में सुधार और ट्रांजैक्शन लागतों को कम करने में सहायता मिलेगी। यह सूचकांक नौ पैरामीटर्स के विश्लेषण पर आधारित है, जिसमें बुनियादी ढांचा, लॉजिस्टिक्स की गुणवत्ता, सेवाएं, कार्गो डिलीवरी में लगा समय, विनियामक प्रक्रिया और सुरक्षा आदि शामिल हैं। हाल ही में एक नई एक्सपोर्ट क्रेडिट इंश्योरेंस स्कीम यानी ECIS की शुरुआत की गई है। वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय ने ECGC यानी एक्सपोर्ट क्रेडिट गारंटी कॉरपोरेशन के जरिए इसकी शुरुआत की है। ECIS को निर्यात ऋण विकास योजना यानी निर्विक के नाम से भी जाना जाता है। इसका मकसद ऋण उपलब्धता को बढ़ाना और ऋण देने की प्रक्रिया को आसान बनाना है। इस स्कीम की घोषणा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने की। इसके द्वारा सरकार निर्यात में बढ़ोतरी करना चाहती है। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने कहा कि GJD यानी gems jewellery and diamond sector के वे उधारकर्ता जिनकी लिमिट 80 करोड़ रुपए से ज्यादा है, उन्हें नॉन GJD सेक्टर के उधारकर्ताओं की अपेक्षा ज्यादा प्रीमियम रेट देना होगा। इसका कारण उच्च हानि अनुपात का होना है। ECGC कवर बैंकों को अतिरिक्त सुरक्षा प्रदान करता है क्योंकि उधारकर्ता की क्रेडिट रेटिंग बढ़ा दी जाती है। ECIS के तहत बीमा कवर को वर्तमान के औसतन 60 फीसदी से बढ़ाकर 90 फीसदी किया गया है। मूलधन और ब्याज दोनों में यह वृद्धि की गई है। बीते दिनों सिम्स यानी स्टील इंपोर्ट मॉनिटरिंग सिस्टम खबरों में रहा। केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल और वाणिज्य एवं उद्योग राज्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी के द्वारा सिम्स को नई दिल्ली में लॉन्च किया गया। इसका मकसद सरकार और स्टील से जुड़े अन्य हितधारकों को स्टील के आयात से जुड़ी जानकारियां एडवांस में उपलब्ध करवानी है, ताकि वे इस संबंध में उचित नीतिगत हस्तक्षेप कर सकें। इस प्रणाली का विकास इस्पात मंत्रालय के परामर्श से किया गया है। यह US steel import monitoring and analysis system पर आधारित है।
इस प्रणाली में सिम्स के वेब पोर्टल पर स्पेसिफाइड स्टील उत्पादक के आयातक एडवांस में पंजीकरण कर सकेंगे। यह पंजीकरण ऑनलाइन और ऑटोमेटिक होगा। इसमें किसी भी तरह के मानवीय हस्तक्षेप की जरूरत नहीं होगी। आयातक आयात की तिथि के 60 दिन पहले पंजीकरण शुरू कर सकते हैं, जो आयात के 15 दिन पहले तक किया जा सकेगा। ऑटोमेटिक पंजीकरण संख्या पंजीकरण के 75 दिनों की अवधि तक वैध रहेगी। इस्पात मंत्रालय दी गई सूचनाओं पर नजर रखेगा। यह प्रणाली 1 नवंबर 2019 से प्रभाव में आएगी। बीते दिनों केंद्र सरकार ने कॉरपोरेट टैक्स में कमी करने का फैसला लिया। इसकी घोषणा वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने की। यह बदलाव कराधान कानून संशोधन अध्यादेश 2019 द्वारा किया गया है। इसका मकसद भारत में निवेश और मेक इन इंडिया को बढ़ावा देना है। इसके लिए सरकार ने आयकर अधिनियम 1961 एवं वित्त संख्या 2 अधिनियम 2019 में संशोधन किया है। यह प्रावधान वित्तीय वर्ष 2019-20 से प्रभावी होगा। यह किसी घरेलू कंपनी को 22 फीसदी की दर से आयकर का भुगतान करने का विकल्प देता है। इसके लिए शर्त यह है कि वह किसी अन्य छूट या प्रोत्साहन का लाभ नहीं लेंगे। हालांकि सरचार्ज और सेस को मिलाकर कंपनियों के लिए प्रभावी कर पच्चीस दशमलव एक सात फीसदी होगा। एक अन्य फैसले के मुताबिक 1 अक्टूबर या उसके बाद स्थापित सभी नई घरेलू कंपनियों को विनिर्माण में नए निवेश पर 15 फीसदी की दर से कर चुकाने का विकल्प होगा। सरचार्ज और सेस को मिलाकर प्रभावी कर सत्रह दशमलव शून्य एक फीसदी होगा। इन बदलावों के बाद अब इन कंपनियों को मैट यानी मिनिमम ऑल्टरनेटिव टैक्स देने की जरूरत नहीं होगी। विदेशी निवेशक भी इन सुधारों का लाभ उठा सकते हैं। इसके लिए या तो उनकी स्थापना भारत में होनी चाहिए या भारतीय फर्म्स में उनका इक्विटी निवेश होना चाहिए। इन कर सुधारों के बाद भारत दक्षिण एशियाई देशों में सबसे कम टैक्स रेट वाले देशों के बराबर हो जाएगा। इसके द्वारा व्यावसायिक अनुकूलता और प्रतिस्पर्धी ऑपरेटिंग वातावरण के निर्माण में सहायता मिलेगी। बीते दिनों जीएसटी परिषद ने कुछ महत्वपूर्ण फैसले लिए। इन फैसलों में परिषद ने जीएसटी के अंतर्गत करदाताओं के पंजीकरण के लिए आधार लिंकेज को अनिवार्य कर दिया। इसके अलावा रिफंड को क्लेम करने के लिए भी आधार की अनिवार्यता पर विचार किया गया। जीएसटी परिषद ने इस साल जून में जारी किए गए उस सर्कुलर को भी वापस ले लिया जो किसी कंपनी द्वारा डीलरों को दी जाने वाली अतिरिक्त छूट को जीएसटी के दायरे से बाहर रखता था। सूक्ष्म, लघु एवं मध्यम उद्यमों यानी एमएसएमईज को वित्त वर्ष 2017-18 और 2018-19 के लिए वार्षिक जीएसटी कंपोजिशन रिटर्न यानी जीएसटीआर भरने में भी राहत देने का फैसला लिया गया है।
इसके अलावा परिषद ने अधिकारियों की एक समिति गठित करने का फैसला लिया है, जो वार्षिक रिटर्न और रिकॉन्सिलिएशन स्टेटमेंट के लिए आवेदन पत्रों के सामान्यीकरण पर विचार करेगी। नई रिटर्न प्रणाली अप्रैल 2020 से शुरू की जाएगी। आपको बता दें कि जीएसटी परिषद का गठन संविधान के अनुच्छेद दो ए के तहत किया गया है। इसका गठन 101वें संविधान संशोधन एक्ट 2016 के द्वारा किया गया था। इसकी अध्यक्षता केंद्रीय वित्त मंत्री द्वारा की जाती है। इसके अलावा राजस्व प्रभार के केंद्रीय वित्त राज्य मंत्री तथा राज्यों की तरफ से वित्त या टैक्सेशन प्रभार के मंत्री या राज्य सरकार द्वारा नामित अन्य कोई मंत्री इसके सदस्य होते हैं। जीएसटी परिषद का मुख्य कार्य संघ, राज्य और स्थानीय निकायों द्वारा जीएसटी के अंतर्गत लेवी किए जाने वाले करों, सेस और सरचार्जों के लिए संघ और राज्य सरकारों को सलाह देना है। अर्थव्यवस्था में तरलता बढ़ाने के लिए वित्त मंत्रालय ने लोन मेले आयोजित करने का फैसला लिया है। इसके लिए सार्वजनिक क्षेत्र के बैंक यानी पीएसबीज त्योहारों के इस मौसम में मांग को बनाए रखने के लिए देश के 400 जिलों में लोन वितरण के लिए बोरोवर्स के साथ सार्वजनिक बैठकें करेंगे। इसके लिए पीएसबीज गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनियों यानी एनबीएफसीज की सहायता लेंगे। ये बैठकें दो चरणों में 24 से 29 सितंबर के बीच 200 जिलों और 10 से 15 अक्टूबर के बीच अन्य 200 जिलों में होंगी। सरकार ने पीएसबीज को सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यमों यानी एमएसएमईज के स्ट्रेस्ड एसेट्स को 31 मार्च 2020 तक नॉन परफॉर्मिंग एसेट्स यानी एनपीएस घोषित न करने और ऋण न चुका पाने की स्थिति में संपत्ति जब्त न करने के निर्देश भी दिए हैं। इस स्थिति में एमएसएमईज के स्पेशल मेंशन अकाउंट वन यानी एसएमए वन और एसएमए टू के रूप में वर्गीकृत खातों को स्ट्रेस्ड एसेट्स ही माना जाएगा। आपको बता दें कि ऐसे ऋण जिनका पुनर्भुगतान 31 से 60 दिनों के भीतर नहीं किया जाता, उन्हें एस एम ए वन कहा जाता है। जिन ऋणों का पुनर्भुगतान इकसठ से 90 दिनों के भीतर नहीं किया जाता, उन्हें एस एम ए टू, जबकि जिन ऋणों का पुनर्भुगतान 90 दिनों के बाद भी नहीं किया जाता, उन खातों को एनपीएज के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। यह फैसला पैंसठ मिलियन फर्म्स में लगे 120 मिलियन कामगारों को फायदा पहुंचाएगा। भारतीय दूरसंचार विनियामक प्राधिकरण यानी ट्राई ने देश में फिक्स्ड लाइन और मोबाइल सेवाओं के लिए एकीकृत नंबरिंग योजना बनाने के लिए परामर्श पत्र जारी किया है। देश में मोबाइल के साथ साथ फिक्स्ड लाइन कनेक्शंस की बढ़ती संख्या को देखते हुए नंबरिंग योजना की समीक्षा करने की जरूरत है। आपको बता दें कि सबसे पहले वर्ष 2003 में राष्ट्रीय नंबरिंग योजना लाई गई थी। इसका मकसद 750 मिलियन टेलीफोन कनेक्शंस को नंबर आवंटित करना था। ट्राई ने बताया कि जून 2019 तक देश में नब्बे दशमलव एक एक टेली घनत्व के साथ टेलीफोन उपभोक्ताओं की संख्या ग्यारह सौ छियासी दशमलव।
छह तीन मिलियन हो चुकी है। अनुमान के मुताबिक देश में 2050 तक वायरलेस टेली घनत्व के 200 फीसदी होने की संभावना है। वहीं 2050 तक मोबाइल टेलीफोन की संख्या तीन दशमलव दो आठ बिलियन हो जाएगी। दूरसंचार विभाग की 2100 मिलियन नंबर रिसोर्स वितरण की क्षमता जल्द ही खत्म हो जाएगी। दूरसंचार विभाग मोबाइल टू मोबाइल कनेक्शंस के लिए पहले ही तेरह अंकीय नंबरों का आवंटन कर चुका है। अब इन तेरह अंकीय नंबरों के डेटा कार्ड, डोंगल जैसे वायरलेस कनेक्शंस को आवंटित करने की योजना बनाई जा रही है। हालांकि ट्राई ने मोबाइल कनेक्शंस के लिए 10 से 13 अंकीय नंबरों के आवंटन के कारण डेटा की सही जानकारी न हो पाने की समस्या का जिक्र भी किया है। बीते दिनों नई दिल्ली में सोलहवीं ग्लोबल एसएमई बिजनेस समिट का आयोजन किया गया। इसका उद्घाटन सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्योग मंत्री श्री नितिन गडकरी ने किया। एमएसएमई मंत्रालय और भारतीय उद्योग परिसंघ यानी सीआईआई प्रति वर्ष इसका आयोजन करते हैं। इस वर्ष की theme making Indian MSMEs globally competitive रही। इस आयोजन का मकसद घरेलू और विदेशी निवेश को बढ़ावा देकर एमएसएमई क्षेत्र का विकास करना है। इस मौके पर केंद्रीय मंत्री ने ग्रामीण और कृषि आधारित उद्योग तथा शहरी उद्योग के एकीकृत विकास को बढ़ावा देने पर बल दिया। इस अवसर पर उन्होंने ग्रामीण क्षेत्रों में शहद, बांस, टेक्सटाइल्स, बायोफ्यूल, जल परिवहन, मत्स्य और दूसरे उद्योग तथा शहरी क्षेत्रों में रक्षा की सहायक इकाइयां, रेलवेज, हाईवे और जलमार्ग क्षेत्र में विकास की संभावनाओं पर बात की। वर्तमान में जीडीपी में एमएसएमई क्षेत्र का योगदान उनतीस फीसदी है और कुल निर्यात में यह उनचास फीसदी स्थान रखता है। सरकार अगले पांच वर्षों में जीडीपी में इसके योगदान को बढ़ाकर पचास फीसदी तथा निर्यात में साठ फीसदी करना चाहती है। आने वाले दिनों में एक नई e commerce website Bharat mart भी लॉन्च की जानी है। इसका मकसद एमएसएमई उत्पादों को स्थानीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बेचने की सुविधा प्रदान करना है। बीते दिनों केंद्र सरकार ने कॉरपोरेट सोशल रिस्पांसिबिलिटी यानी सीएसआर से संबंधित एक महत्वपूर्ण फैसला लिया है। इसके तहत अब सीएसआर फंड्स का उपयोग रिसर्च क्षेत्र में भी हो सकेगा। यह फैसला रिसर्च एंड डेवलपमेंट के विकास को बढ़ावा देने के मकसद से किया गया है। नए नियमों के तहत कॉरपोरेट संस्थान सार्वजनिक रूप से वित्त पोषित इंक्यूबेटर्स और विज्ञान, प्रौद्योगिकी, औषधि एवं इंजीनियरिंग से जुड़े संस्थानों में भी सीएसआर फंड्स का प्रयोग कर सकते हैं। सार्वजनिक रूप से वित्त पोषित विश्वविद्यालयों में भी सीएसआर फंड्स का प्रयोग किया जा सकता है। वर्तमान में रिसर्च एंड डेवलपमेंट के क्षेत्र में जीडीपी के एक फीसदी से भी कम राशि खर्च की जाती है। आपको बता दें कि कंपनी अधिनियम के तहत ऐसी कंपनीज जिनका नेटवर्थ 500 करोड़ रुपए या कुल टर्नओवर 1000 करोड़ रुपए हो या 5 करोड़ रुपए या उससे ज्यादा का शुद्ध लाभ हो, उन सभी कंपनीज पर सीएसआर के नियम लागू होते हैं।
इसके अंतर्गत आने वाली कंपनियों को पिछले तीन वर्षों के औसत शुद्ध लाभों का दो फ़ीसदी सीएसआर के रूप में खर्च करना होता है। सीएसआर के ज़रिए समाज और पर्यावरण के हितों की रक्षा के लिए सकारात्मक कार्य किए जाते हैं। बीते दिनों कंपनी संशोधन विधेयक 2019 के द्वारा सीएसआर के नियमों में बदलाव किए गए हैं। इसके तहत एक निश्चित अवधि में निर्धारित सीएसआर की राशि खर्च नहीं करने पर वह केंद्र सरकार के एक विशेष खाते में जमा हो जाएगी। नियमों के उल्लंघन पर दोषी कंपनियों और अधिकारियों पर पचास हज़ार से पच्चीस लाख रुपए तक का जुर्माना भी लगाया जा सकता है। राष्ट्रपति के हस्ताक्षर के बाद यह अधिनियम का रूप ले लेगा। हाल ही में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिका का दौरा किया। इस दौरे पर भारत और अमेरिका के बीच मुख्य रूप से लिक्विफाइड नेचुरल गैस यानी एलएनजी में निवेश के लिए कई समझौते किए गए। देश में एलएनजी की आपूर्ति को बढ़ाने के लिए पीएम ने टेक्सास के ह्यूस्टन में बड़ी तेल एवं गैस कंपनियों के साथ बातचीत की। भारत की एलएनजी आयातक कंपनी पेट्रोनेट ने अमेरिकन कंपनी टेलूरियन इंक में ढाई बिलियन डॉलर के निवेश का समझौता किया है। इससे भारत को एक साल में पाँच मिलियन टन तक एलएनजी की आपूर्ति हो सकेगी। भारत एलएनजी का बड़ा उपभोक्ता देश है। भारत ने इस साल अमेरिका से 2018 के मुकाबले तीन गुना अधिक तेल और दो गुना अधिक गैस का आयात किया है। गौरतलब है कि अमेरिका द्वारा ईरान और वेनेजुएला पर प्रतिबंध लगाए जाने के कारण भारत ने इन देशों से तेल आयात में कटौती की थी। चीन द्वारा अमेरिका से एलएनजी के आयात में कटौती किए जाने की वजह से भारत को अमेरिका से एलएनजी के आयात के भुगतान में छूट मिल सकती है। लिहाजा तेल एवं गैस की निरंतर आपूर्ति के लिए ये दौरा बेहद महत्वपूर्ण है। हालाँकि इससे भारत का व्यापार घाटा बढ़ने की आशंका है। बीते दिनों Organisation for Economic Cooperation and Development यानी ओईसीडी ने भारत की आर्थिक समृद्धि दर के अनुमान को कम कर दिया है। इसने 2019-20 के लिए जीडीपी वृद्धि दर के अनुमान को 7.2 से घटाकर 5.9 फ़ीसदी किया है। बीते कुछ समय में कम उपभोक्ता खर्चों और जटिल वित्तीय स्थिति को इसका कारण बताया गया है। रिपोर्ट के अनुसार 2019-20 में चीन की वृद्धि दर 6.1 फ़ीसदी रहने का अनुमान है। इससे भारत विश्व की सबसे तेज़ी से उभरती हुई अर्थव्यवस्था का टैग खो सकता है। आपको बता दें कि भारत उन सात देशों में शामिल है जिनकी वृद्धि दर में ओईसीडी ने शून्य दशमलव छह फ़ीसदी से ज़्यादा की कटौती की है। भारत के अतिरिक्त इन देशों में अर्जेंटीना, ब्राज़ील, सऊदी अरब, दक्षिण अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया शामिल हैं। साथ ही रिपोर्ट ने अमेरिका और चीन के बीच जारी व्यापार युद्ध को वैश्विक अर्थव्यवस्था के लिए चिंताजनक बताया है। इस तरह वैश्विक समृद्धि दर के अनुमानों में शून्य दशमलव सात फ़ीसदी की कमी करते हुए दो दशमलव नौ फ़ीसदी किया गया है। यहाँ आपको यह भी बता दें कि रिज़र्व बैंक ऑफ़ इंडिया ने 2019-20 के लिए भारत की समृद्धि दर का अनुमान छह दशमलव नौ फ़ीसदी रखा है।
तो चलिए खबरों की शुरुआत करते हैं। बीते दिनों IMD world digital competitiveness ranking 2019 यानी डब्ल्यूडीसीआर जारी की गई। हालिया रैंकिंग में भारत ने अपनी रैंकिंग में चार पायदानों का सुधार करते हुए चौवालीसवां स्थान हासिल किया है। रिपोर्ट के मुताबिक ज्ञान और डिजिटल तकनीकों को अपनाने और उनके अन्वेषण के लिए भावी तैयारी में विकास की वजह से यह सुधार संभव हो सका है। बता दें कि इस रैंकिंग द्वारा देश की अर्थव्यवस्थाओं का मूल्यांकन किया जाता है। यह मूल्यांकन ज्ञान, प्रौद्योगिकी और भविष्य की तत्परता जैसे तीन कारकों में प्रदर्शन के आधार पर किया जाता है। यह डिजिटल तकनीकों को अपनाने और उनके अन्वेषण के लिए तिरसठ देशों की क्षमता और तत्परता के आधार पर रैंकिंग जारी करता है। इस वर्ष भी अमेरिका ने पहला, सिंगापुर ने दूसरा और स्वीडन ने तीसरा स्थान प्राप्त किया है। चीन और इंडोनेशिया समग्र रैंकिंग में सबसे ज्यादा सुधार करने वाले देश रहे हैं। यह ranking IMD world competitiveness centre द्वारा वर्ष 2017 से जारी की जा रही है। इसकी स्थापना वर्ष उन्नीस सौ उन्यासी में की गई थी। यह संस्था वर्ल्ड कॉम्पिटिटिवनेस रिपोर्ट और आईएमडी वर्ल्ड टैलेंट रैंकिंग भी जारी करती है। हाल ही में संयुक्त राष्ट्र ने अपनी एक रिपोर्ट में यूनिटरी टैक्सेशन सिस्टम की सिफारिश की है। दरअसल United Nations Conference on Trade and Development यानी अंकटाड द्वारा ट्रेड एंड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2019 प्रकाशित की गई है। यह report financing a global green new deal की थीम पर आधारित है। रिपोर्ट के मुताबिक मल्टीनेशनल एंटरप्राइजेज यानी एमएनईज को स्वतंत्र इकाई मानने और उनकी अलग-अलग इकाइयों के बीच होने वाले कर योग्य ट्रांजैक्शंस को गैर संबद्ध मानने की वजह से कर प्रेरित गैर कानूनी वित्तीय प्रवाह यानी tax motivated illicit financial flows TMIFF को बढ़ावा मिलता है। लिहाजा इन्हें रोकने के लिए नए अप्रोच को अपनाने की जरूरत है। इसके लिए एमएनईज को एक समूह मानकर उनके लिए यूटीएस को अपनाने की सिफारिश की गई है। रिपोर्ट में यूटीएस को सभी एमएनईज से होने वाले लाभों पर लगभग 20 से 25 फीसदी की दर पर वैश्विक न्यूनतम प्रभावी निगम कर के साथ मिश्रित किए जाने की बात कही गई है। आंकड़ों की माने तो एमएनईज के टीएमआईएफएफ की वजह से विकासशील देश हर साल लगभग 50 से 200 बिलियन डॉलर के राजस्व से वंचित रह जाते हैं। विशेषज्ञों के मुताबिक अगर भारत एमएनईज को आर्म्स लेंथ इकाई मानने की नीति को छोड़कर यूनिटरी टैक्सेशन सिस्टम को अपनाता है तो वर्तमान की तुलना में कहीं ज्यादा निगम कर इकट्ठा कर सकेगा। आपको बता दें कि अंकटाड संयुक्त राष्ट्र महासभा द्वारा स्थापित एक स्थायी अंतर सरकारी निकाय है। इसकी स्थापना 1964 में की गई थी। सरकार ने कर्मचारी भविष्य निधि और प्रकीर्ण उपबंध संशोधन विधेयक 2019 का मसौदा तैयार किया है। नए मसौदे में ईपीएफ एमपी एक्ट उन्नीस में कुछ अहम बदलाव प्रस्तावित किए गए हैं। ड्राफ्ट में कर्मचारियों को एम्प्लॉयज पेंशन स्कीम यानी ईपीएस से नेशनल पेंशन सिस्टम यानी एनपीएस में स्विच करने का प्रावधान जोड़ा गया है। साथ ही इसमें किसी कंपनी के अन्य ऋणों पर कर्मचारी भविष्य निधि यानी ईपीएफ के बकाया भुगतान को प्राथमिकता देने और कुछ भत्तों को जोड़ने के लिए मजदूरी शब्द को दोबारा परिभाषित किया गया है। ड्राफ्ट में सभी पारिश्रमिकों के लिए 50 फीसदी से ज्यादा भुगतान किए गए भत्तों के साथ मजदूरी के लिए कंप्यूटेशनल बेसिस को निर्धारित करने का भी प्रस्ताव है। फिलहाल भविष्य निधि के निर्धारण के लिए बेसिक वेज, डियरनेस अलाउंस और रिटेनिंग अलाउंस को कंप्यूटेशनल बेसिस माना जाता है। वर्तमान में कर्मचारियों के अंशदान का आठ दशमलव तीन तीन फीसदी हिस्सा यानी बेसिक सैलरी का बारह फीसदी हिस्सा रिटायरमेंट के बाद पेंशन भुगतान के लिए ईपीएस में जाता है। आपको बता दें कि ईपीएस की शुरुआत उन्नीस सौ पचानवे में ईपीएफ एमपी एक्ट 1952 की धारा 6 ए के तहत की गई थी। इसका उद्देश्य सेवानिवृत्ति के बाद पेंशन भुगतान के लिए कर्मचारियों से योगदान इकट्ठा करना है। वहीं एनपीएस की शुरुआत 1 जनवरी 2004 को हुई थी। इसका मकसद सभी नागरिकों को रिटायरमेंट इनकम मुहैया कराना है। हालांकि शुरुआत में इसके अंतर्गत सशस्त्र सैनिकों को छोड़कर केवल नए सरकारी कर्मचारियों को शामिल किया जाता था, लेकिन 1 मई 2009 से सभी नागरिकों को इसमें शामिल किया जाने लगा है। हाल ही में Global Competitiveness Index 2019 जारी हुआ है। वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम यानी डब्ल्यूईएफ द्वारा जारी इस इंडेक्स में भारत 10 पायदान नीचे खिसककर अड़सठवें स्थान पर आ गया है, जबकि 2018 में यह अंठावनवें स्थान पर था। इसके साथ ही भारत इस साल ब्राजील के साथ ब्रिक्स देशों में सबसे कमजोर प्रदर्शन करने वाली अर्थव्यवस्थाओं में से रहा। अन्य अर्थव्यवस्थाओं में सुधार इसकी बड़ी वजह बताई जा रही है। रैंकिंग में भारत के बाद श्रीलंका चौरासीवें, बांग्लादेश एक सौ पांचवें, नेपाल एक सौ आठवें और पाकिस्तान एक सौ दसवें स्थान पर रहा। हालांकि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने भारत को कॉरपोरेट गवर्नेंस के मामले में पंद्रहवें, शेयर होल्डर गवर्नेंस में दूसरे और मार्केट साइज में तीसरे नंबर पर रखा है। नवीकरणीय ऊर्जा के मामले में भी भारत को तीसरा स्थान मिला है, लेकिन जीवन प्रत्याशा के मामले में भारत अब भी निचले पायदान वाले देशों में से एक है और इसे 141 देशों में से 190 स्थान पर रखा गया है। इंडेक्स के मुताबिक भारत में पुरुष कामगारों के मुकाबले महिला कामगारों का अनुपात शून्य दशमलव दो छह है और इस मामले में भारत का स्थान एक सौ अट्ठाईसवां है। वहीं इंडेक्स में सिंगापुर शीर्ष स्थान हासिल करके दुनिया की सबसे प्रतिस्पर्धी अर्थव्यवस्था बन गया है, जबकि अमेरिका एक स्थान नीचे लुढ़क कर दूसरे स्थान पर आ गया है। इंडेक्स में हांगकांग तीसरे, नीदरलैंड चौथे और स्विट्जरलैंड पांचवें स्थान पर काबिज है। इंडेक्स को क्षेत्रीय आधार पर देखें तो एशिया पैसिफिक क्षेत्र दुनिया भर में सबसे ज्यादा प्रतिस्पर्धी क्षेत्र रहा। Global Competitiveness Index पहली बार उन्नीस सौ उन्यासी में लॉन्च किया गया था। इसे 141 अर्थव्यवस्थाओं में से 12 पिलर्स में बटे 103 संकेतकों के आधार पर जारी किया गया।
हाल ही में आयकर विभाग ने नेशनल ई असेसमेंट स्कीम की शुरुआत की है। यह फेसलेस और नेमलेस टैक्स असेसमेंट करने की केंद्र सरकार की योजना है। इसमें करदाता और विभाग के बीच कोई मानवीय इंटरफेस शामिल नहीं है। इसका मकसद पूरी तरह से इलेक्ट्रॉनिक संचार के जरिए आयकर रिटर्न मूल्यांकन की सुविधा देना है। नए सिस्टम के तहत करदाताओं को आयकर विभाग के वेब पोर्टल पर रजिस्टर्ड खाते के साथ साथ ईमेल पर नोटिस मिलेंगे और रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एसएमएस के जरिए रियल टाइम अलर्ट मिल सकेंगे। विभाग के साथ सभी तरह के संवाद डॉक्यूमेंट आइडेंटिफिकेशन नंबर यानी डीआईएन के माध्यम से पोर्टल पर खोजे जा सकेंगे। नई योजना के कामकाज को देखने के लिए नेशनल ई असेसमेंट सेंटर यानी एनईएसी की स्थापना की गई है। एनईएसी देश भर में करदाताओं को अधिकारियों के दखल के बिना ई असेसमेंट में मदद करेगा। टैक्स असेसमेंट की सभी प्रक्रियाएं एनईएसी के जरिए की जा सकेंगी। एनईएसी दिल्ली में होगा और principal chief commissioner of income tax की अध्यक्षता में काम करेगा। इसके अलावा दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता, अहमदाबाद, पुणे, बेंगलुरु और हैदराबाद में एनईएसी के आठ रीजनल ई असेसमेंट सेंटर्स यानी आरईएसी काम करेंगे। नई योजना के तहत जांच के लिए अट्ठावन हजार तीन सौ बाईस मामलों का चयन किया गया है और वर्ष 2018-19 के मामलों के लिए 30 सितंबर से पहले ई नोटिस दे दिए गए हैं। गौरतलब है कि नेशनल ई असेसमेंट स्कीम की घोषणा इसी साल के बजट में की गई थी और सितंबर में इसे अधिसूचित किया गया था। उम्मीद की जा रही है कि नई पहल से कर आकलन प्रक्रिया में दक्षता, पारदर्शिता और जवाबदेहिता आएगी। हाल ही में Global Hunger Index 2019 जारी हुआ है। 117 देशों में भूख की स्थिति का आकलन करने वाले इस इंडेक्स में भारत को 102वीं रैंक मिली है। पिछले साल के मुकाबले भारत एक पायदान ऊपर पहुंच गया है। इस साल के इंडेक्स में विश्व स्तर पर भूख और अल्प पोषण की स्थिति को 20.0 स्कोर के साथ मॉडरेट और सीरियस कैटेगरी में रखा गया है। इंडेक्स में बेलारूस सहित 17 देश टॉप रैंकिंग वाले देशों में शामिल हैं। इन देशों का स्कोर 5 से भी कम है। वहीं सेंट्रल अफ्रीकन रिपब्लिक को अंतिम पायदान पर रखा गया है। गौरतलब है कि इंडेक्स में रैंकिंग देने के लिए 100 पॉइंट्स स्केल का इस्तेमाल किया जाता है। इस स्केल में 0 सबसे अच्छी और 100 सबसे खराब रैंकिंग मानी जाती है। इस 100 पॉइंट्स स्केल में 30.3 अंकों के साथ भारत भूख से पीड़ित गंभीर देशों की श्रेणी में शामिल है। रैंकिंग में भारत अपने पड़ोसी देशों श्रीलंका, नेपाल, बांग्लादेश और पाकिस्तान से भी निचले पायदान पर है, जबकि ब्रिक्स देशों में भी भारत का प्रदर्शन सबसे खराब है। इस इंडेक्स को आयरलैंड के कंसर्न वर्ल्ड वाइड और जर्मनी के वेल्ट हंगर हेल्प नाम की संस्थाओं ने संयुक्त रूप से तैयार किया है। आपको बता दें कि इस इंडेक्स में चार संकेतकों अल्पपोषण, ऊंचाई की तुलना में कम वजन, उम्र की तुलना में कम ऊंचाई और बाल मृत्यु दर के आधार पर रैंकिंग दी जाती है। इनमें से बच्चों से जुड़े संकेतकों में पांच वर्ष से कम आयु के बच्चों के आंकड़े लिए जाते हैं।
इस हफ़्ते आईएमएफ यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने अपनी बहुप्रतीक्षित रिपोर्ट वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक जारी कर दी है। आईएमएफ ने अपनी रिपोर्ट में भारत की विकास दर को घटा दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक वैश्विक अर्थव्यवस्था निरंतर मंदी से गुजर रही है। मसलन भारत सहित अन्य देशों की विकास दर में गिरावट दर्ज की गई है। आईएमएफ ने 2019 में वैश्विक विकास दर के अनुमान को कम करके तीन फ़ीसदी कर दिया है, जो कि 2008 की वैश्विक आर्थिक मंदी के बाद अब तक की सबसे धीमी विकास दर है। वहीं भारत की विकास दर के अनुमान को घटाकर छह दशमलव एक फ़ीसदी कर दिया गया है। हालाँकि 2020 में इसके बढ़कर सात फ़ीसदी होने की आशा जताई गई है। आईएमएफ के विशेषज्ञों के मुताबिक आगामी कुछ समय तक वैश्विक वृद्धि दर अनिश्चित रहेगी, लिहाजा वैश्विक व्यापार और भू राजनीतिक तनावों को कम करने की ज़रूरत है। रिपोर्ट में 2019 और 2020 में विकसित अर्थव्यवस्थाओं की विकास दर एक दशमलव सात फ़ीसदी, जबकि 2019 में विकासशील अर्थव्यवस्थाओं की विकास दर तीन दशमलव नौ फ़ीसदी होने का अनुमान लगाया गया है। आईएमएफ के मुताबिक निम्न वैश्विक विकास दर की मुख्य वजह टैरिफ की ऊँची दरों और व्यापार नीति में अनिश्चितताओं के कारण पूंजीगत वस्तुओं में निवेश और उनकी मांग में आई कमी है। हाल ही में नई दिल्ली में वन नेशन वन फास्टैग पर एक कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया। इस कॉन्फ्रेंस में देश भर में यूनिफाइड इलेक्ट्रॉनिक टोलिंग सॉल्यूशन यानी एकीकृत इलेक्ट्रॉनिक टोलिंग समाधान लाने के लिए प्रक्रिया शुरू हुई। इसमें फास्टैग के साथ जीएसटी ई वे बिल सिस्टम को जोड़ने के लिए Indian highways management company limited यानी आईएचएमसीएल और goods and service tax network यानी जीएसटीएन के बीच समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए गए। ई वे बिल सिस्टम के साथ फास्टैग का यह एकीकरण राजस्व अधिकारियों को वाहनों की आवाजाही को ट्रैक करने में मदद करेगा। इसके अलावा इससे यह भी सुनिश्चित हो सकेगा कि वाहन ट्रांसपोर्टर या व्यापारी द्वारा तय किए गए गंतव्य तक ही यात्रा करें। ट्रांसपोर्टर भी हर टोल प्लाजा पर जनरेट एसएमएस अलर्ट के ज़रिए अपने वाहनों को ट्रैक कर सकेंगे। आईएचएमसीएल ने राज्य सरकारों के विभागों, प्राधिकरणों और अन्य एजेंसियों के बीच भी एमओयू साइन किए हैं, जिससे पूरे देश में उपभोक्ताओं को निर्बाध सेवा देने में मदद मिल सकेगी। इन कदमों को इसलिए बेहद अहम माना जा रहा है क्योंकि one nation one FASTag scheme एक दिसंबर 2019 से देश भर में लागू हो जाएगी। इसके बाद सभी राष्ट्रीय राजमार्गों पर टोल कलेक्शन अनिवार्य रूप से फास्टैग के ज़रिए ही किया जाएगा। आपको बता दें कि फास्टैग आरएफआईडी टेक्नोलॉजी पर आधारित स्टिकर डिवाइस है जो वाहनों की विंड स्क्रीन पर चिपकाई जाती है। आरएफआईडी का फुल फॉर्म है रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन। फास्टैग लगी गाड़ी जब टोल नाके से गुजरती है तो सेंसर की मदद से फास्टैग स्कैनिंग होकर डिजिटल पेमेंट हो जाता है।
हाल ही में जीएसटी परिषद ने अहम फैसले के तहत एक 12 सदस्यीय पैनल का गठन किया है। राजस्व में वृद्धि और जीएसटी व्यवस्था के अनुपालन में सुधार के लिए इस पैनल को गठित किया गया है। पैनल में केंद्र और राज्य के अधिकारी शामिल हैं। आपको बता दें कि पिछले कुछ समय से उपभोग मांग में गिरावट की वजह से जीएसटी का कलेक्शन धीमा रहा है। इस गिरावट का सीधा असर केंद्र और राज्यों के बीच होने वाले करों के बंटवारे पर पड़ेगा। लिहाजा इस बात से चिंतित होकर परिषद ने पैनल का गठन किया है। यह पैनल जीएसटी में दुरुपयोग को रोकने के लिए चेक्स एंड बैलेंसेस, स्वैच्छिक अनुपालन और कर चोरी रोकने के उपाय जैसे प्रमुख सुधारों पर सलाह देगा। इस पैनल के गठन के अलावा कराधार के विस्तार के लिए जीएसटी परिषद कानून में जरूरी बदलावों पर भी विचार करेगी। आपको बता दें कि यह परिषद अनुच्छेद दो ए के तहत एक संवैधानिक निकाय है, जिसका गठन 101वें संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के द्वारा किया गया था। परिषद का मुख्य कार्य जीएसटी से संबंधित मुख्य मुद्दों पर संघ और राज्य सरकारों को सिफारिश देना है। विश्व बैंक ने साल 2020 के लिए डूइंग बिजनेस रिपोर्ट जारी कर दी है। इस बार की रैंकिंग में भारत को 190 देशों में तिरसठवां स्थान हासिल हुआ है। पिछले साल के मुकाबले भारत की रैंकिंग में 14 पायदानों का सुधार हुआ है, यानी भारत पिछले साल 77वें पायदान पर था। रैंकिंग में भारत का स्कोर पिछले साल के सड़सठ दशमलव दो तीन के मुकाबले बढ़कर इकहत्तर हो गया है। भारत लगातार तीसरे साल उन 10 अर्थव्यवस्थाओं में शामिल है जहां व्यापार के लिए वातावरण में सबसे ज्यादा सुधार हुआ है। इन 10 देशों में मुख्य तौर पर सऊदी अरब, जॉर्डन, टोगो और पाकिस्तान जैसे देश शामिल हैं। इस बार भी पिछले साल की रैंकिंग की तरह न्यूजीलैंड पहला जबकि सिंगापुर दूसरा स्थान पाने में कामयाब हुआ है, जबकि हांगकांग एसएआर चाइना ने एक पायदान के सुधार के साथ तीसरा स्थान हासिल किया है। विश्व बैंक द्वारा हर साल यह रिपोर्ट 10 संकेतकों में प्रदर्शन के आधार पर जारी की जाती है। इनमें व्यापार की शुरुआत करना, कंस्ट्रक्शन परमिट के साथ डील करना, बिजली आपूर्ति, संपत्ति का पंजीकरण, क्रेडिट प्राप्त करना, छोटे निवेशकों का संरक्षण, करों का भुगतान, सीमा पार व्यापार, अनुबंधों का क्रियान्वयन और दिवालियापन का निपटारा जैसे संकेतकों को शामिल किया जाता है। इस बार ग्यारहवें संकेतक यानी कामगारों की नियुक्ति को भी मापा गया था, लेकिन उसे स्कोर में जोड़ा नहीं गया है। आपको बता दें कि इस साल भारत ने व्यापार की शुरुआत करना, कंस्ट्रक्शन परमिट के साथ डील करना, सीमा पार व्यापार, दिवालियापन का निपटारा करने के मामले में फिर से सुधार किया है। रिपोर्ट के मुताबिक सिंगल इलेक्ट्रॉनिक प्लेटफॉर्म के कारण भारत में व्यापारियों को आयात और निर्यात करना काफी आसान हो गया है।
प्रधानमंत्री की इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल ने देश में रोजगार के ट्रेंड्स पर एक सर्वेक्षण किया है। इस रिपोर्ट का नाम emerging employment pattern of twenty first century India है। इस रिपोर्ट के आंकड़ों के मुताबिक देश में 2004 से रोजगार वृद्धि की दर जनसंख्या वृद्धि की दर की तुलना में आधी रही है। रोजगार वृद्धि दर शून्य दशमलव आठ फीसदी रही, जबकि जनसंख्या वृद्धि दर एक दशमलव सात फीसदी रही। इसके अलावा 2012 से 2018 के बीच देश के ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में भी नॉन कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयमेंट को वरीयता दी गई। इसके पीछे कठोर श्रम कानूनों को वजह बताया जा रहा है। इसके चलते फर्म्स के लिए आर्थिक स्थिति के मुताबिक किसी व्यक्ति को नियुक्त करना या हटाना न केवल जटिल बल्कि खर्चीला भी हो जाता है। नॉन कॉन्ट्रैक्चुअल एम्प्लॉयमेंट कर्मचारी को वेतन कम दिया जाता है, साथ ही नौकरी की सुरक्षा भी कम होती है। सर्वे के मुताबिक 2004 से 2017 के बीच महिलाओं की रोजगार में हिस्सेदारी सत्ताईस दशमलव शून्य आठ फीसदी से घटकर इक्कीस दशमलव एक सात फीसदी हो गई है। इस अध्ययन में नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन यानी एनएसएसओ के तीन सर्वेक्षणों से आंकड़े लिए गए हैं। इन सर्वेक्षणों में 2004-5 और 2011-12 के द एम्प्लॉयमेंट अनएम्प्लॉयमेंट सर्वे और पीरियोडिक लेबर फोर्स सर्वे 2017-18 शामिल हैं। यह सर्वेक्षण बेरोजगारी की बजाय रोजगार के ट्रेंड्स पर फोकस करता है।